तक की पढ़ाई की और तभी से उसने Isalam धर्म की अच्छाइयों को बताना शुरू कर दिया था। पीड़िता का कहना है कि जब वो नौकरी ढूंढ रही थी तो निशात ने ही उसे मदरसे में पंद्रह सौ रुपए की नौकरी दिलाई थी। इसी बीच 29 जून को पीड़िता को बंधक बनाकर गढ़ के दतोई स्थित मदरसे में ले जाकर नशीला पदार्थ खिलाया गया, जिसके बाद उससे गैंगरेप किया गया। इसके बाद मदरसे में बहला फुसलाकर पीड़िता का धर्म परिवर्तन कराया गया। इतना ही नहीं, जब गैंगरेप के बाद पीड़िता की हालत बिगड़ी तो उसे मेरठ के एक अस्पताल में ले जाकर अल्ट्रासाउंड कराया गया। बाद में पता चला कि पीड़िता की फेलोपियन ट्यूब निकाल दी गई है, जिस वजह से अब वो कभी मां भी नहीं बन सकती। इतना ही नहीं, उसे मौलाना सिद्दीकी की लिखी आपकी सेवा आपकी अमानत में भी पढ़ाई गई। पर सबसे बड़ा सवाल यह है कि क्या इतने पर भी अखिलेश सरकार की आंखें नहीं खुली? सुदर्शन न्यूज के लिए हर्षित शर्मा के साथ संदीप तिलवारी की रिपोर्ट।
तो वैसे तो यूपी आमतौर पर अपराधों का घर बन चुका है, लेकिन इस जो घटना की हम बात कर रहे हैं वाकई अपने आप पे शर्मसार कर देने वाली घटना है। एक युवती के साथ गैंगरेप किया गया और उसके बाद उस युवती का धर्म बदलने की बात की गई, युवती का धर्म परिवर्तन किया गया। तो कुल मिलाकर कहा जा सकता है कि यूपी की जो व्यवस्था है वो चरमरा गई है, पूरी तरह से चरमरा गई है। वैसे तो तमाम राजनीतिक दल इस पर पहले से ही सवालिया निशान खड़ा करते आए हैं, लेकिन इस घटना के बाद कहीं ना कहीं ये कहा जा सकता है कि ये जो घटना है ये अपने आप में इंसानियत को शर्मसार कर देने वाली है। आपको बता दें कि एक युवती को जबरन उठाया गया, उसके साथ गैंगरेप किया गया और फिर उसके बाद उसका धर्म परिवर्तन कर दिया गया। सवाल ऐसे में बहुत सारे खड़े होते हैं कि युवती का धर्म परिवर्तन क्यों किया गया, इस पर जो चुप्पी है वो सरकार ने अब तक क्यों साधी हुई है, सरकार इस पर कोई कड़ा एक्शन क्यों नहीं ले, ले रही है। और जब इस तरीके से बात की जाती है सरकार से, सपा सरकार से, तो तमाम जो नेता हैं वो इस तरह के दावे करते हैं कि यूपी में उन्हें बदनाम करने की कोशिश की जा रही है। वैसे अगर गैंगरेप की बात करें तो ये कोई पहला मामला नहीं है, इससे पहले भी तमाम ऐसी घटनाएं उठती आई हैं जिनसे इंसानियत समय समय पर शर्मसार होती आई है, लेकिन ये मामला अपने आप में चौंकाने वाला है। क्या मानकर इसे चला जाए, क्या इसे कहा जाए, एक बड़ा सवाल इस वक्त ये खड़ा हुआ है। कुल मिलाकर कहा जा सकता है कि एक युवती है, उसके साथ गैंगरेप किया गया है और उस युवती को धर्म परिवर्तन के लिए मजबूर किया गया है, बरगलाने की उसे कोशिश की गई है। इस पर तमाम सवालिया निशान सरकार पर भी खड़े होते हैं कि आखिर यूपी में इस वक्त व्यवस्था कैसी है कि जो इस तरह की घटनाएं वहां देखने को मिल रही है। चलिए इसी पर ज्यादा जानकारी देने के लिए हमारे संवाददाता मेरठ से इस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए हैं। गौरव, आपने मेरठ का जायजा लिया, आप वहां पहुंचे, आपने दौरा किया, क्या कुछ स्थिति बनी हुई है और क्या कुछ अहम खुलासे निकल कर आए हैं इस पूरी घटना को लेकर?
देखिए अंजलि, फिलहाल जिस तरीके से ये पूरी घटना सामने आई है, इसमें कहीं ना कहीं सबसे बड़ा जो रोल है वो मदरसा प्रशासन का है। मदरसे में किस तरीके से लड़की को पहुंचाया गया और उसके बाद से लड़की के साथ जिस तरीके से गैंगरेप की घटना को अंजाम दिया गया। आज सुबह से वहां पे तमाम ऐसे संगठन हैं जो पीड़ित परिवार के घर पे पहुंचे, उनको ढांढस दिलाई कि हम इस लड़ाई में आपके साथ हैं। लगातार विरोध प्रदर्शन चल रहा है। और अगर उस गांव की बात किया जाए जिस गांव के अंदर ये मदरसा है, मदरसे के अंदर दो सौ ऐसे छात्र हैं जो पढ़ते हैं और तीस छात्र ऐसे हैं जो हॉस्टल के अंदर रहते हैं। मेरी जब मदरसे के जो संचालक हैं उनसे बातचीत हुई, उनका कहना था कि जो पीड़ित लड़की थी वो वहां पे पढ़ाने जब आई थी तो शुरू शुरू में उसका किसी के साथ ऐसा कोई व्यवहार नहीं था, वो सिर्फ एक नौकरी लेने के लिए वहां पे आई थी और हिंदी और अंग्रेजी की जो शिक्षा थी वो लड़की वो देती थी मदरसे के अंदर। जाहिर सी बात है किस तरीके से लड़की मदरसे में क्लास कराने के लिए आती है, उसके बाद से वहां से किस तरीके से प्लानिंग होती है। हालांकि अगर लड़की के पढ़ाई की बात किया जाए, लड़की बताया जा रहा है पड़ोस की रहने वाली जो बगल की लड़की थी, हालांकि उससे भी पूछताछ चल रही है, वो उसके साथ शुरू से रहती थी और कहीं ना कहीं उसके साथ रहने से जो मुस्लिम धर्म के प्रति होती है उसकी आस्था ज्यादा बढ़ गई। उसके बाद से मदरसे में वो शिक्षा दीक्षा देने लगी। अब पंद्रह सौ रुपए मात्र उसे मदरसे में मिलते थे। हालांकि पीड़ित लड़की की मां का कहना है कि वो पंद्रह सौ रुपए भी टाइम से उसे नहीं दिए जाते थे। गांव के अंदर जितने लोग हैं उतने तरह की बातें निकल के सामने आ रही हैं। आज मैं पूरे दिन उस गांव के अंदर रहा। कुछ लोगों का यह भी कहना है कि जो ग्राम प्रधान था वो लड़की के ऊपर बुरी निगाह रखता था। हालांकि कुछ लोगों का यह कहना है कि लड़की को नौकरी दिलाने के नाम पर वहां से निकाला गया। उसके बाद से लड़की मदरसे में जाकर के जॉब करती थी, पढ़ाती थी, लेकिन अचानक से एक महीने डेढ़ महीने की बात है जब लड़की मदरसे में नहीं गई थी क्योंकि उसे मदरसे प्रशासन की तरफ से निकाल दिया गया था। हालांकि अगर संचालक की बात करें, संचालक इस पूरे मामले पर यही कह रहे हैं कि जो लड़की थी वो लगातार पढ़ाई कर छात्रों को पढ़ाने के लिए क्लास में नहीं आती थी, इस वजह से मजबूरी में उसे वहां से निकालना पड़ा। उसके बाद से यह पूरा मामला जो गांव का सरपंच है उसके पाले में जाकर गिरता है, जहां से पूरी प्लानिंग की जाती है, लड़की को नशीली दवा खिलाई जाती है। उसके बाद इस पूरे घटनाक्रम पे जो उसकी बीबी होती है वो पूरा साथ देती है, सहयोग देती है। हालांकि गांव के कुछ लोग ऐसे हैं जो कैमरे पे नहीं आना चाहते हैं और सरपंच के खिलाफ भी नहीं बोलना चाहते हैं निश्चित तौर पे। और ये अगर पूरे गांव की बात बताऊं अंजलि, ये मुस्लिम बहुल इलाका है, इसमें सबसे ज्यादा परिवारों की जो संख्या है मुसलमान रहते हैं इन गांव में, Hindu बहुत नाम मात्र इस गांव के अंदर रहते हैं और जो Hindu हैं वो दलित हैं। तो ऐसे में इनके ऊपर आसानी से वर्चस्व बना लेते हैं ये मुस्लिम यहां पर। हालांकि अगर ये पूरे मामले को देखा जाए, जिस तरीके से मदरसे में शिक्षा दीक्षा देने के लिए गई, ये कोई पहली लड़की नहीं है। पीड़ित लड़की के मां का कहना है कई लड़कियां मदरसे में पढ़ाने जाती हैं, वो Hindu हैं, उनके साथ भी इस तरीके की घटना हो सकती है। तो निश्चित तौर पर तमाम जो ये पूरा घटनाक्रम है, सबसे पहले तो सवालों के घेरे में है।
जी
लगातार गांव के अंदर जो पीएसी के जवान है वो तैनात हैं ताकि गांव के अंदर किसी प्रकार की अप्रिय घटना मत हो।
जी
गांव के आसपास के जो इलाके हैं वहां पर खुद मेरठ पुलिस बल के जो जवान है, उत्तर प्रदेश पुलिस बल के वो जवान है वो तैनात हैं।
जी
तमाम ऐसे जो राज हैं, आज जब लड़की का बयान आया, एक एक करके राज खुले, तो निश्चित तौर पर उत्तर प्रदेश शासन को भी इसका जवाब देना पड़ेगा और जो वहां के पुलिस अधीक्षक हैं वो इस पूरे मामले की जांच कर रहे हैं, डीएम खुद इस पूरे मामले में लगे हुए हैं।
जी जी वाकई इस पूरे मामले की जांच करनी भी होगी, क्योंकि बहुत ही गंभीर अपने आप में ये मामला है।
तो निश्चित तौर पर चौंका देने वाले खुलासे।
गैंगरेप किया जाता है, उसके बाद जबरन धर्म परिवर्तन किया जाता है और ऐसे कई अहम खुलासे लगातार सुदर्शन न्यूज की जो मुहिम है उसके तहत उठाए गए हैं। सबसे पहले खुलासा किया गया है कि किस तरीके से एक टकसाल मानकर इसे चला जा रहा है कि जहां पर बहुत सारी लड़कियां, आपको बता दें कि इस लड़की ने छूटने के बाद इस तरह के बयान दिए हैं कि वो अकेली वहां नहीं थी, उसके अलावा भी बहुत सारी लड़कियां थी। चलिए, कुल मिलाकर कहा जा सकता है कि कहीं ना कहीं इसके पीछे एक रैकेट का हाथ हो सकता है, एक गैंग इसके पीछे मानकर चला जा सकता है। हालांकि अभी इस, इस तरह का कोई खुलासा नहीं हो पाया है। गौरव, एक बार फिर से आपका रुख करना चाहेंगे, आपने ग्राउंड जीरो का जायजा लिया है, आपने स्थिति को जाना है, क्या लगता है फिलहाल की स्थिति को देखते हुए? हालांकि प्रशासन की ओर से, पुलिस की ओर से तमाम बातें की जा रही हैं कि इस ओर कड़े कदम उठाए जाएंगे, फिलहाल जो जांच है वो कितनी आगे बढ़ पा रही है?
देखिए अंजलि, साफ तौर पर अगर इस पूरे घटनाक्रम को देखा जाए, ये एक प्री प्लान घटनाक्रम है और जिस तरीके से इसे अंजाम दिया गया ये पहले से सोची समझी साजिश थी। अमूमन ये ऐसा पहला प्रकरण निकल के नहीं आ रहा कि किसी मदरसे में किसी Hindu लड़की के साथ गैंगरेप हुआ। लगातार इस तरीके के प्रकरण सामने आते रहते हैं, लेकिन देश की मीडिया इस पर चुप रहती है। हालांकि इस बार मीडिया ने इसे प्रमुखता से थोड़ा तूल दिया है और सबसे पहले जब हमने इस खबर को उठाया था तो उस समय इस पर स्थितियां ऐसी नहीं थी, लेकिन आज जब हमने इस खबर को उठाया, ग्राउंड जीरो पर मैं खुद गया तो स्थितियां बदली हुई थी। तमाम मीडिया के कैमरे लड़की के घर के तरफ मुंह करके खड़े थे। तो इससे साफ जाहिर होता है कि स्थितियां अब बदल चुकी हैं, परिस्थितियां बदल चुकी हैं। हालांकि अगर मदरसे के बारे में बताऊं, जितने मदरसे ऐसे होते हैं जो देश में मदरसे चल रहे हैं, कई ऐसे मदरसे हैं जहां पे इस तरीके के क्रियाकलाप किए जा रहे हैं। हम किसी धर्म विशेष के बारे में नहीं बोल रहे हैं अंजलि, लेकिन साफ तौर पे जो मदरसे हैं वहां पर शिक्षा की तालीम दी जाती है, उन्हीं मदरसों के अंदर लव और जिहाद का एक अलग से एक कहा जाए एक अभियान छेड़ रखा है, जिसमें Hindu भोली भारी लड़कियों को फंसाया जाता है।
जी वाकई ये सवाल अपने आप में एक बहुत बड़ा है कि जहां तालीम दी जाती है, जहां लोगों को सिखाया जाता है, वहां पर इस तरह की घिनौनी घटना को अंजाम दिया गया है।
और वो।
मदरसे में गैंगरेप किया गया, उसके बाद ये तमाम घटना को आगे बढ़ाया गया। सवाल कहीं ना कहीं यूपी की सरकार पर भी इस वक्त खड़े होते हैं कि आखिर कैसी व्यवस्था यूपी के अंदर है, किस तरह का प्रशासन है और पुलिस किस तरह से इस पूरे मामले पर काम कर रही है। चलिए गौरव, आप बने रहिए हमारे साथ। फिलहाल रुक रहे हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए, लौटेंगे कुछ और खबरों के साथ। तो यूपी में इस वक्त जो कुछ भी चल रहा है वो अपने आप में दिल दहला देने वाला है। कहीं ना कहीं उसे जानकर सुनकर लोग ये जरूर समझ गए होंगे कि इस वक्त वो भी यूपी में कितने सुरक्षित हैं और कितने नहीं। चलिए इस पूरे मसले पर हमारे संवाददाता गौरव मिश्रा ने जो पड़ताल की है उस पड़ताल को हम आपको पूरी रिपोर्ट के जरिए दिखाते हैं।
सुदर्शन न्यूज संवाददाता गौरव मिश्रा मेरठ के सरावा गांव पहुंचे तो कई हैरान कर देने वाले खुलासे हुए। मेरठ के आसपास के गांवों में कई ऐसे संगठन काम कर रहे हैं जो जबरन धर्म परिवर्तन कराने की जिम्मेदारी उठा रहे हैं। यहाँ लड़कियों को टकसाल की तरह खास धर्म में डाला जा रहा है। सुदर्शन न्यूज इससे पहले भी मेरठ के आसपास लव जिहाद का खुलासा करता रहा है। सुरावा की Hindu लड़की के गैंगरेप और जबरन धर्म परिवर्तन की कहानी भी लव जिहाद जैसी ही है। सूत्रों के मुताबिक सरावा की लड़की के पीछे तीन साल से एक संगठन लगा हुआ था। बाकायदा उसकी एक सहेली के जरिए उसको अपने करीब लाया गया। जवानी की दहलीज पर पहुंची पीड़ित लड़की को ढेरों सब्जबाग दिखाए गए, धर्म की महानता के दर्जनों किस्से सुनाए गए और फिर उसे एक ऐसे अंधे कुएं में धकेल दिया गया जिसके बारे में उसने कल्पना तक नहीं की थी। ये सारा काम एक मदरसे में रहने वाले लोगों ने किया। ग्राउंड जीरो पर सुदर्शन न्यूज संवाददाता गौरव मिश्रा को कई चौंकाने वाली चीजें पता लगी। मुस्लिम बच्चों को तालीम देने वाली पवित्र जगह मदरसे का इस्तेमाल गैंगरेप और हथियार रखने के लिए हो रहा है। दर्जनों मदरसों के नीचे तहखाने बने हैं, जहां एक एक साल तक ठहरने का पूरा इंतजाम रखा गया है। यहां न केवल अपराधी तत्वों को पनाह मिलती है, बल्कि जबरन धर्म परिवर्तन की साजिशें भी तैयार होती हैं। मेरठ की पीड़ित लड़की इसी साजिश का शिकार हुई। सूत्रों के मुताबिक लव जिहाद में लगे संगठन पहले कुछ मुस्लिम लड़कों को इस काम के लिए बाकायदा ट्रेनिंग देते हैं, फिर धर्म के नाम पर कुछ मुस्लिम लड़कियों को गरीब परिवार की Hindu लड़कियों से करीबी हासिल करने की जिम्मेदारी दी जाती है। सुरावा की पीड़ित लड़की के साथ पिछले तीन साल से ऐसा ही हो रहा था। ऐसी लड़कियों को आर्थिक तौर पर मदद का भरोसा भी दिया जाता है, उनकी नौकरी का इंतजाम भी किया जाता है। इसी दौरान वो किसी लड़के के प्रेम के चक्कर में पड़ जाती हैं। इसके बाद उनको खास धर्म की अच्छाइयां बढ़ा चढ़ाकर बताई जाती हैं। इस दौरान चंगुल में फंसी लड़की से रेप तक होता है। सुरावा की Hindu लड़की को प्रेम में डालने के बाद उसके साथ गैंगरेप किया गया, उसे कई मदरसों में रखा गया। उसने जो खुलासे किए वो हैरान करने वाले हैं, जिसके मुताबिक ऐसे मदरसों में लड़कियों के झुंड मिले। जाहिर तौर पर ऐसी लड़कियों को विदेशों में तस्करी किया जाता है, जहां ये सऊदिया के अरबपतियों के हाथों सौंप दिया जाता है। हालांकि जिस तरीके से ये गिरोह काम कर रहे हैं, लगता नहीं कि ये धर्म के सिद्धांतों पर चल रहे हैं, क्योंकि मुस्लिम धर्म में जबरन धर्मांतरण की साफ तौर पर मनाही है। इससे जाहिर होता है कि आर्थिक फायदे के लिए ऐसे लोग केवल धर्म का इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन तुष्टिकरण की हद तक जा पहुंची यूपी की सरकार से यहाँ की पुलिस इस हद तक डरती है कि ऐसे गिरोहों के कारनामों के खुलासे से पहले दस बार सोचती है। अगर सुरावा गांव की ये पीड़ित लड़की भी कैद से भाग नहीं आती तो ये सच्चाई कभी सामने नहीं आ पाती। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि अभी कितनी लड़कियां ऐसे मदरसों के तहखानों में छुपाई गई हैं। Bureau report, Sudarshan news.
तो तीन साल पहले रची गई थी इस पूरी कहानी की स्क्रिप्ट और उस पूरी कहानी के बीच थी वो लड़की जिसके साथ ये पूरा घटनाक्रम हुआ। कुल मिलाकर एक बड़ा सवाल यहाँ ये पूरी कहानी छोड़ जाती है कि आखिर इस तरह की घटनाएं क्यों हो रही हैं, इस तरह की घटनाओं को क्यों अंजाम दिया जा रहा है और इस पर पुलिस और प्रशासन की नजर क्यों नहीं है, क्यों धर्म परिवर्तन किया जा रहा है जबरन लड़कियों का और क्यों उन्हें बाहर भेजा जा रहा है। ये एक बड़ा सवाल अपने आप में खड़ा कर देने वाला है। कुल मिलाकर हमारे संवाददाता गौरव मिश्रा ने इस पर पूरी पड़ताल की और पड़ताल के बाद कई और अहम खुलासे निकल कर आए हैं, कई और अहम चीजें निकल कर आई हैं जो अपने आप में चौंका देने वाली हैं। इस तरीके के जो भी मदरसे बनाए गए हैं, तालीम के लिए इन मदरसों को बनाया गया है, लेकिन तालीम के नाम पर क्या कुछ इन मदरसों में हो रहा है वो हमने आपको एक रिपोर्ट के जरिए दिखाया। चलिए इस पूरी चर्चा पर हमारे साथ जुड़े हुए हैं इस वक्त स्वामी विश्वानंद जी और मौलिक Bharat के राष्ट्रीय महासचिव अनुज अग्रवाल जी। आप सब, आपका बहुत बहुत स्वागत है कार्यक्रम में। चलिए स्वामी जी, सबसे पहले आपका रुख करते हैं और आपसे जानना चाहते हैं कि आखिर इसके पीछे वजह क्या है, क्यों ये धर्म परिवर्तन किया जा रहा है, जबरन क्यों वर्गलाने की कोशिश की जा रही है?
जी, वंदे गो मातरम। <clears throat> देखिए, बार बार हमारे सामने तीन पॉइंट आते रहते हैं।
जी।
एक पॉइंट होता है ये धर्म परिवर्तन का बातें हैं और लव जिहाद, और दूसरी बात आते हैं पेट्रो डॉलर्स जो गल्फ से आए हुए मनी और जैसे जैसे उधर का Isalam धर्म का प्रचार के लिए वो लोग जो पैसा देते हैं।
जी। जी।
और तीसरा बात आते हैं हमारे पास सामने ये प्रशासन चुप्पी, ये प्रशासन जो भी है उधर इतना काम होते हुए भी, इतने अन्याय होते हुए भी उधर का जी
जी। जी। स्वामी स्वामी विश्वासानंद जी, आपने पूरी रिपोर्ट देखी और रिपोर्ट देखने के बाद आपको क्या लगा कि क्यों इस तरह की जो घटनाएं हैं वो निकलकर सामने आ रही हैं और क्या वजह इसके पीछे रही?
जी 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 हाँ, इसमें यही है प्रशासन का फेल्योर।
जी। जी।
पहले तो इमीडिएटली यूपी सरकार को बंद करके प्रेसिडेंशियल रूल लगाना बहुत जरूरी है एक।
जी।
और दूसरी बात, जो भी जो पुलिस को रिपोर्ट आता है, कोई भी लड़की गायब हो जाती है या कोई गांव से या कोई कस्बा से, वो इमीडिएटली ये लोग एक्शन लेना बहुत जरूरी है।
जी।
नहीं तो इसको कोई मिलिट्री का या कुछ जो कुफियों के साथ जो काम पुलिस, हमारा पुलिस चाहे तो बहुत अच्छा काम कर सकती है, बहुत जगह हम देख रहे हैं आजकल।
जी।
अगर ऐसा ही अगर यूपी में भी काम हो या शायद प्रेसिडेंशियल रूल के साथ ही वो होगा। और ये भी हमको देखना है कि ये मदरसों का पैसा कहाँ से आते हैं।
जी।
और देखिए, जैसा Hindu मंदिरों के ऊपर गवर्नमेंट का जो पैसा जाना होता है, ऐसा इनका ऊपर भी कोई ना कोई कंट्रोल रहना जरूरी है।
जी।
जितना अपना जो सुदर्शन चैनल का जो इंक्वायरी हुआ है या कितना भी स्टोरी आप लिया है, ये बहुत अच्छे है। और आगे चलकर मैं कुछ जोड़ना चाहता हूं। अभी अगर हम पूरा दुनिया तौर पे हम देखेंगे, अगर अभी तक 142, 142 देश क्रिश्चियन का अंदर है, ईसाईकरण में है, और बावन देश इस्लामीकरण में है।
जी।
अभी इन दोनों के बीच में ये साम्राज्यवादी का बहुत बड़ा भयानक कंपटीशन चल रहा है कि जितना जल्दी Bharat को पकड़े, क्योंकि इसको सेकुलर डिक्लेयर कर दिया। ये सेकुलर डिक्लेयर करने से हमको कितना फायदा हुआ है, कितना नुकसान हुआ है, हम देख ही रहे हैं। और आगे चलकर अभी जो नेपाल का प्रशासन भी बोल रहे हैं कि हमको फिर से हमको दिखाना है कि हम Hindu राष्ट्र है। ऐसा Bharat में भी ऐसा अगर हम आगे चलकर प्रशासन को हम एक्टिव करके, पुलिस के एक्टिव करके, अगर ये जो पूरा जो गल्फ से लेके बांग्लादेश तक जो आने वाले ये जो एक परिवर्तन हो रहा है, एक ऐसा मुगलिस्तान बोल के, उसको भी रोकना है। और जो रेड कारपेट जैसा हमको चाइना से लेके केरला तक जो आतंकवाद फैल रहा है, ये सबका पैसा कहां कहां से आ रहा है, इसको बहुत ही स्ट्रांगली जी जी।
वाकई इस चीज पर लगाम लगानी होगी, सरकार को कोई कड़ा एक्शन इस पर लेना होगा। चलिए अनुज जी, आपका रुख करते हैं। पूरी रिपोर्ट आपने भी देखी, आपको क्या लगता है कि इसके पीछे क्या वजह रही होगी? जिस तरीके से Bharat धर्मनिरपेक्ष देश कहलाता है, फिर ऐसे देश में इस तरह की घटना को किस तरह किस तरीके से लिया जा सकता है?
देखिए, देखने में एक सामान्य बलात्कार की घटना लगती है, लेकिन ये एक बहुत बड़ी साजिश, सुनियोजित साजिश है जो वर्षों से चल रही है।
जी
और बीच में जब यूपीए की सरकार थी तो ये कहीं ना कहीं मीडिया उनको दबाता था, क्योंकि कहीं ना कहीं वो एक वोट बैंक के रूप में मुसलमानों का इस्तेमाल किया जा रहा था उस समय।
जी
अब चूंकि सरकार बदली है तो कहीं ना कहीं मीडिया मुखर हुआ है, इन चीजों को ज्यादा अच्छे से दिखाने लगा है। ऐसा नहीं है घटनाएं लगातार ना आती रही हूँ, नेटवर्किंग साइटों पर, सोशल साइटों पर ये, ये घटनाएं लगातार आती रही हैं और कम से कम छह से सात लाख लड़कियां अब तक लव जिहाद का शिकार हो चुकी हैं।
जी
ये लड़की चूंकि कहीं ना कहीं चंगुल से निकलना चाह रही थी और इनको लगा कि इसको सबक सिखाएं तो इन्होंने सामूहिक बलात्कार किया। लेकिन इसके पीछे जो सबसे बड़ी साजिश है वो वहाबी वहाबी आंदोलन है, जो सऊदी अरब से और कतर से फंडेड होता है।
जी।
पूरे दुनिया में दुनिया का इस्लामीकरण करने के लिए कुछ तथाकथित कट्टरपंथी मुस्लिम, मैं सारे मुस्लिम समाज को नहीं कहता, मुस्लिम मुस्लिम समाज में बहुत सारे उदार हैं, बहुत सारे अच्छे लोग हैं जो बिल्कुल Bharat को, Bharat के सांप्रदायिक सौहार्द को बनाए रखने के लिए लगातार काम कर रहे हैं।
जी।
लेकिन एक वर्ग जरूर ऐसा है Bharat में भी जो उस वहाबी कट्टरपंथ जो अरब से और कतर से इंस्पायर्ड है, फंडेड है, और जिसमें जो पाकिस्तान के माध्यम से और बांग्लादेश के माध्यम से वहां पर बॉर्डर के थ्रू फंडिंग आती है और एक प्रशिक्षित कहीं ना कहीं मौलवी आते हैं और बहुत सारे जो इधर मदरसे मस्जिदें मतवे इसी इसी काम के लिए बनाए गए हैं, जिनका काम ही हिंदुओं की लड़कियों को बहलाना फुसलाना उनका।
जी। जी जी। चले हमारे पूरे देश में बात करते हैं हम धर्मनिरपेक्षता की, संविधान की, और कितनी धर्मनिरपेक्षता संविधान को लागू किया जाता है लोगों के ऊपर, कितना संविधान लागू या जो नियम बनाए गए हैं उनको लागू करती है प्रशासन और पुलिस, वो कहीं ना कहीं उसकी बानगी इस वक्त देखने को मिल रही है। चलिए गौरव भी इस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए हैं। गौरव, आपका रुख करते हैं और क्या लगता है इस पूरी घटना को लेकर, जिस तरीके से तीन साल से पूरी साजिश जो है वो रची जा रही थी और उसकी कानों कान पुलिस और प्रशासन को भनक तक नहीं थी?
देखिए अंजलि, दरअसल अगर इस पूरे घटनाक्रम की बात करें, इसमें पीड़ित को यह नहीं पता चलता है कि वो साजिश का शिकार हो रहा है, क्योंकि इसमें तीन चीजें मैं गिनाना चाहूंगा।
जी।
जैसा कि हमने अपनी पूरी रिपोर्ट में दिखाने का प्रयास किया कि लव और जिहाद है क्या और अब इसका प्रारूप कैसे बदल रहे हैं ये लोग। देखिए, पहले होता था कि जो लड़की होती थी, सबसे पहले दलित लड़की को ये निशाना बनाते थे, क्योंकि वो परिवार आर्थिक रूप से संपन्न नहीं होता है, उसे नौकरी की जरूरत होती है। ऐसे में अगर कोई तीसरा व्यक्ति आकर के ये कहता है कि मैं इसे अच्छी तालीम दूंगा, नौकरी दूंगा, काम दूंगा, तो ऐसे में जो परिवार का भरोसा होता है वो व्यक्ति, वो मुस्लिम व्यक्ति जीतने में कामयाब होता है निश्चित तौर पर। तब मदरसे के लिए वो लड़की दे दी जाती है और बारी बारी स्टेप वाइज, ऐसा नहीं कि किसी लड़की को तुरंत उठाया और मदरसे में ले गए और तालीम दिला दी और मुसलमान बना दिया, ये नहीं है।
जी।
यहां पे धीरे धीरे पूरे प्लानिंग को किया जाता है। अगर मैं कुछ मदरसों की बात बताऊं, देखिए जहां जहां मदरसे होते हैं और जहां पर यह घटना हुई है वहीं पे चार मदरसे हैं, उसी गांव के अंदर चार मदरसे हैं। हालांकि जिस मदरसे में पढ़ाई होती है, जिस मदरसे के अंदर इस पूरे काम को किया जाता है अंजलि, मदरसे के नीचे भी एक तहखाना होता है और ये दावे के साथ मैं कह सकता हूं जहां जहां मदरसे हैं वहां वहां पे आपको तहखाने मिलेंगे, चाहे उस तहखाने के अंदर कुछ भी रखा हो।
जी।
हालांकि कुछ तहखाने ऐसे होते हैं जिनके अंदर आप हजार की संख्या में लोगों को भर सकते हैं, रख सकते हैं और एक साल का भंडारण इनके पास होता है मदरसों के पास कि एक साल तक अगर मदरसे बंद भी हैं तो अंडरग्राउंड इन्हें खाना खिलाया जा सकता है। इस बात पर तमाम दर्शकों को हैरानी होगी, लेकिन यह बिल्कुल सत्य है कि मदरसों के अंदर इस तरीके के जो तहखाने हैं वो होते हैं। हालांकि अगर Hindu और मुस्लिम धर्म की बात किया जाए, किसी का धर्म यह नहीं कहता है कि कोई किसी के धर्म का परिवर्तन करे या फिर किसी का धर्म किसी के मत्थे पे डाले।
जी।
यहां पे सवाल यह है कि जो भी पीड़ित लड़कियां होती हैं वो बिना समझे और बिना सोचे इस चीज की शिकार होती हैं। और आज जिस तरीके से कोर्ट के अंदर इस पीड़िता ने बयान दिए, वाकई में चौंकाने वाले बयान हैं। और इसमें आप दो चीजें देखिए इस बयान के अंदर, एक तो पहले धर्म परिवर्तन कराया जा रहा है, मदरसों के अंदर किस तरीके से पूरा एक गोरख एक गोरख धंधा चल रहा है।
जी।
उसके बाद दूसरी सबसे बड़ी बात कि अंगों के जो अंगों का व्यापार है, मानव अंगों का तस्करी भी करने का इसमें बात सामने, क्योंकि कुछ पुलिस के सीनियर अधिकारी हैं जिनसे मेरी बात हुई है, उनका साफ तौर पर कहना है कि ये जो घटनाक्रम है एक नया चैप्टर लिखने को तैयार है कि दक्षिण के देशों में क्या मानव तस्करी भी शुरू कर दी गई है।
जी।
Bharat में ऐसे कई मदरसे हैं, अगर सही तरीके से सरकार संज्ञान में ले तो उसमें लाखों की संख्या में एक तो औजार निकलेंगे, दूसरी सबसे बड़ी बात उनके तार जो है विदेशों तक जुड़े हुए हैं।
जी।
आपको एक महीने के अंदर अगर आप 20 लड़कियों को विदेश या कहीं भेजते हैं तो आपको वीजा मिल जाता है। तमाम ऐसी चीजें होती हैं। हम खुद मदरसे के जो संस्थापक हैं, जो संचालक हैं, आज जब उनसे मेरी बातचीत हो रही थी, लड़की जिस मदरसे में पढ़ाती थी, पीड़ित लड़की जहां पे पढ़ाने जाती थी, वहां के संचालक का ऐसा कहना है, वो दावे के साथ उन्होंने हमारे कैमरे पे बोला है कि जो आश्रमों के, माफ करिएगा, जो मदरसे होते हैं उसके अंदर लड़कों के रहने की व्यवस्था भी की जाती है। 30 से 40 लड़के रह सकते हैं और ये लड़के हॉस्टल के तरीके से रहते हैं। जैसे आप किसी हॉस्टल में अपने लड़के को भेजते हैं पढ़ने के लिए, ठीक मदरसों के अंदर भी लड़कों को भेजा जाता है, वहां पे उनको पूरी ट्रेनिंग दी जाती है। और मदरसों के अंदर अगर लड़कियों की बात किया जाए, जिन Hindu लड़कियों का शिकार किया जाता है, दरअसल वो बिल्कुल गरीब घराने की होती हैं।
जी।
और उनके परिवार का विश्वास पहले जीता जाता है, परिवार का विश्वास जीतने के बाद से उन लड़कियों को इस चंगुल में फंसाया जाता है और यहां पर बिल्कुल यही हुआ है। लेकिन ये जो ऐसा केस है जो मेरठ से निकल के सामने आ रहा है, इसमें मानव अंगों के तस्करी का भी मामला जुड़ा हुआ है जो कि विदेशों में बड़े पैमाने पर किया जा रहा है और तमाम ऐसे मदरसे हैं जहां पर यह काम चल रहा है।
जी
अंजलि।
जी, तो कुल मिलाकर कहा जा सकता है कि एक बड़े पैमाने पर ये पूरा का पूरा काम किया जा रहा है। चलिए अनु जी, आपका रुख करते हैं, आप कुछ कहना चाहते हैं इस पूरे मसले पर?
मैं कह रहा हूँ कि ये अकेला बहलाने फुसलाने का नहीं, एक प्रॉपर वे में जो स्मार्ट लड़के होते हैं मुस्लिम मुस्लिमों को, उनको विशेष रूप से पैसा दिया जाता है, ट्रेनिंग दी जाती है, उनको फिजिकल एक्सरसाइज कराकर उनको बड़ा स्मार्ट बनाया जाता है।
जी जी जी
और जो स्कूल कॉलेजेस हैं जहां लड़कियां जाती हैं हिंदुओं की, वहां पर उनको विशेष रूप से एडमिशन दिलाकर Hindu नाम रखे जाते हैं उनके।
जी।
और बहुत सारी मोबाइल शॉप की जो मुझे अभी मेरे पास खबर आई है, उसमें कि बहुत सारी मोबाइल शॉप पर जो सिम देते हैं तो लड़कियां जब सिम लेती हैं तो उनके नंबर ट्रैप कर लिए जाते हैं और फिर नंबरों से उन्हें कॉन्टैक्ट किया जाता है, उनको मैसेजेस भेजे जाते हैं, उनको धीरे धीरे चंगुल में फंसाया जाता है, प्रेम जाल में फंसाया जाता है, फिर उनको पैसों का लालच देकर, उनको कुछ गिफ्ट देकर उनको धीरे धीरे उनका ब्रेन वॉशिंग की जाती है, इस्लामिक पद्धतियों से परिचय कराया जाता है, इस्लामिक महानता बताई जाती है।
जी
और जो एक औसत मध्यम वर्गीय निम्न वर्गीय गरीब लड़की होती है वो बड़ा उसको अट्रैक्टिव लगता है। अब जैसे उस मदरसे में सिर्फ पंद्रह सौ रुपए की नौकरी पर वो दलित लड़की काम कर रही थी, तो ये कहीं ना कहीं ये सपा बसपा की सरकारों पर भी प्रश्न चिन्ह है कि वो इतनी दलितों की समाजवाद की बात करते हैं और आज तक अपने क्षेत्र के, अपने प्रदेश के लोगों का उतना आर्थिक उत्थान नहीं कर पाए कि वो लोग इस तरीके से हजार पंद्रह सौ रुपए की नौकरी के लिए भी मदरसों में जाने के लिए मजबूर हो जाए।
जी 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 सब, सबसे बड़ा सवाल इस वक्त यही खड़ा होता है कि प्रशासन इस पर क्या कार्रवाई कर रहा है, क्योंकि बिना ऐसा नहीं हो सकता कि प्रशासन अगर इस पर कोई कार्रवाई करे तो उस तरह की घटनाएं ना रुके, लेकिन हमेशा हीला हवाली जो है वो प्रशासन की ओर से देखने को मिलती है।
तो
और जब इस पर बात की जाती है तो मीडिया पर आरोप लगाए जाते हैं, ये कहा जाता है कि तमाम चीजों को उछालने की कोशिश मीडिया कर रही है, उत्तर प्रदेश की सरकार को बदनाम करने की कोशिश की जा रही है। खैर, ये तो बात कर रहे हैं हम सपा सरकार की, लेकिन इस वक्त सबसे बड़ा सवाल यही बना हुआ है कि इस तरह की घटनाएं आखिर क्यों हुई, क्यों धर्म परिवर्तन किया गया और क्यों इस तरह की जो पूरी की पूरी वारदात है उसको अंजाम दिया गया है। पूरी की पूरी घटना की जो स्क्रिप्ट लिखी गई है उसमें तीन साल लगे हैं और पूरे तीन सालों से उस लड़की को बरगलाने की कोशिश की गई थी। चलिए, इस पूरी कहानी की जो पूरी की पूरी कहानी घटी है, इस पूरी कहानी में क्या क्या हुआ है उस लड़की के साथ, ये पूरी की पूरी कहानी हम आपको पीड़िता की जुबानी सुनवाते हैं।
तीन साल पहले लिखी गई थी स्क्रिप्ट। पीड़िता की मुस्लिम सहेली ने की दगा। पीड़िता की मुस्लिम सहेली के दम पर दरिंदों ने लिखी थी धर्म परिवर्तन की स्क्रिप्ट। अंदर ही अंदर लिखी जा रही थी स्क्रिप्ट। प्रशासन को कानो कान भी नहीं लगी भनक। पंद्रह सौ रुपए की तनख्वाह पर मदरसे में लगी थी नौकरी। पीड़िता मदरसे में बच्चों को अंग्रेजी और हिंदी पढ़ाती थी। उनतीस जून को दरिंदों ने पीड़िता का किया अपहरण।
दतौई स्थित मदरसे में ले जाकर उसे नशे की गोली खिलाई। जब युवती बेहोश हो गई तो चार लोगों ने उसके साथ रेप जैसे घिनौने अपराध को अंजाम दिया। 8 जुलाई को हालात बिगड़ने पर मास्टरमाइंड सनाउल्लाह को खबर दी गई। 31 जुलाई को दरिंदों ने पीड़ित युवती का कराया धर्म परिवर्तन। यूपी के मेरठ में जो कुछ हुआ उसे सुनकर हर किसी का दिल दहल जाएगा और रूह कांप उठेगी। ये घटना लोगों के दिल को झकझोर कर रख देगी। क्या है ये पूरा मामला, हम आपको पीड़िता की जुबानी सुनाते हैं।
तीन साल पहले जब मैं इंटरमीडिएट में पढ़ रही थी, तभी पड़ोस में रहने वाले हसमत की बेटी निशात ने मुझसे दोस्ती की। निशात मेरे साथ बीए फाइनल तक साथ पढ़ी। उसने तभी से Isalam धर्म की अच्छाइयों को बताना शुरू कर दिया था। जब मैं नौकरी तलाश रही थी, तभी निशात ने मेरी मदद की और मदरसे में पंद्रह सौ रुपए प्रति माह की नौकरी दिलाई। मैं मदरसे में अंग्रेजी और हिंदी पढ़ने लगी थी। इसी बीच उनतीस जून को सनाउल्लाह अपनी बीवी समर जहां के साथ मिलकर ग्राम प्रधान नवाब की मदद से बुर्का पहनाकर बाइक से उठा ले गया। पहले हापुड़ के मदरसे में रखा, इसके बाद गढ़ के दतोही स्थित मदरसे में ले जाकर नशीला पदार्थ खिलाकर चार लोगों ने सामूहिक दुष्कर्म किया। इसके बाद मदरसे में रखकर बहला फुसलाकर धर्म परिवर्तन करा दिया। उसके बाद शपथ पत्र तैयार किया, उस पर जन्नत बुशरा नाम से हस्ताक्षर भी उन्होंने खुद ही कर दिए। उसके बाद मैं घर लौट गई।
इस पूरे घटनाक्रम पर पीड़िता की मां का क्या कहना है वो भी हम आपको सुनाते हैं।
हमारी बेटी को ताबीज देकर अपने बस में कर लिया था। नवाब प्रधान ने उसे पांच हजार रुपए की विक्की दिलाने का झूठा झांसा दिया था। उसके बाद उसे अगवा कर Isalam धर्म कबूल करवा दिया। चार लोगों ने बेटी के साथ सामूहिक दुष्कर्म कर फैलोपियन ट्यूब निकाल दी, जिससे हमारी बेटी अब कभी भी मां नहीं बन पाएगी। अब तो आरोपियों को फांसी और निकम्मे पुलिस अफसरों पर कार्रवाई होनी चाहिए।
अपने आप को समाजवादी बताने वाले सूबे के मुखिया मुलायम सिंह और अखिलेश यादव को ये कानो कान भनक नहीं थी कि समाज में इतने बड़े वारदात की स्क्रिप्ट लिखी जा रही है। आखिर ये कैसे समाजवादी हैं जो समाज में घटने वाली घटनाओं से बेखबर रहते हैं। वाह रे समाजवाद, ये कैसा समाजवाद है। अगर आज लोहिया होते तो तिल तिल कर मरते। अब तो जागो अखिलेश, यूपी में तो हद हो गई। कैमरामैन मनीष मिश्रा के साथ धीरज कुमार, सुदर्शन न्यूज, नोएडा।
तो सुनिए आपने पीड़िता की जुबानी पूरी कहानी कि कैसे उसे बंधक बनाया गया, कैसे उसे अगवा किया गया, उसके बाद धर्म परिवर्तन की बात की गई, लगातार गैंगरेप उसके साथ किया गया और उसके बाद जब पीड़िता की बात की गई तो तमाम ऐसी और भी लड़कियां वहां मौजूद थी जहां से वो पीड़िता छुटकर आई है। एक बड़ा सवाल इस वक्त यहाँ ये भी खड़ा होता है कि उन लड़कियों की रिहाई के लिए प्रशासन किस तरह के कदम अब उठा रहा है। कहा जा रहा है कि अलग-अलग राज्यों से इस तरह की लड़कियों को उठाकर यहाँ लाया गया है, उनका धर्म परिवर्तन यहाँ कराया जा रहा है और इसी दिशा में जो कदम है वो उठाया जा रहा है मदरसों की ओर से। हालांकि हम किसी विशेष समुदाय पर निशाना नहीं साध रहे, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं एक बड़ा सवाल इस वक्त यहाँ ये खड़ा होता है कि मदरसे जो कि तालीम देने का काम करते हैं, जिनमें तालीम दी जाती है, उनमें इस तरह के काम क्यों हो रहे हैं? इस पूरी बातचीत, पूरी कहानी पर चर्चा में हमारे साथ कई लोग जुड़े हुए हैं। चलिए गौरव, सबसे पहले आपका रुख करते हैं। आपने जायजा लिया है ग्राउंड जीरो का, आप पहुंचे हैं वहां, स्थिति का आपने पूरा जायजा लिया है। क्या लगता है कि जो लड़कियां वहां पर फंसी हुई हैं, क्योंकि पीड़िता ने इस तरह इस तरीके का बयान दिया है कि और भी वहां लड़कियां, उसको लेकर प्रशासन किस तरह की मुस्तैदी इस वक्त दिखा रहा है?
देखिए, सूबे की प्रशासन की अगर बात किया जाए, ऐसा नहीं है कि ये कोई पहली माम, पहला कोई मामला निकल के सामने आ रहा, लगातार इस तरीके के मामले हैं वो आते रहते हैं।
जी
हालांकि इस बार का जो मामला है वाकई में पेचीदा है, क्योंकि जिस तरीके से पीड़िता ने बयान दिया है, ये बयान वाकई में चौंकाने वाले हैं कि किस तरीके से इस पूरी घटना को एक प्री प्लान के रूप में तैयार किया जाता है। और जो लड़की की मां है, जो पीड़िता की मां है, उससे जब मेरी बातचीत होती है, साफ तौर पर कहना है कि जो उसे पंद्रह सौ रुपए दिए जाते थे वो भी टाइम से नहीं मिलते थे। और घर की हालात ये है कि अगर लड़की के पैसे अगर टाइम से नहीं मिलते थे तो एक टाइम का चूल्हा इनका नहीं जल पाता था। घर वाकई में एक गरीब परिवार की ये लड़की है, एक पीड़ित लड़की जो है, तो निश्चित तौर पे इस पे सूबे के जो सरकार है उन्हें सोचना चाहिए।
जी
हालांकि अब तक इस घटनाक्रम पे इतना समय बीत चुका है, लेकिन कोई भी सूबे का कोई मंत्री वहां तक नहीं पहुंचा है, ना ही किसी ने इस घटना की अभी तक किसी को भनक लगी है। देखिए, यूपी में जो वोट बैंक है अखिलेश यादव का, साफ तौर पर मुस्लिम समुदाय का एक बड़ा वोट बैंक है, लेकिन मुस्लिम समुदाय का ये जो वोट बैंक है अब उनके हाथ से इसलिए भी फिसल जाएगा क्योंकि सूबे के अंदर एक के बाद एक बैक टू बैक ये घटनाएं हो रही हैं, लगातार प्रदेश में दंगे हो रहे हैं। अगर हम मुजफ्फरनगर के लिए दो मिनट के लिए बात करें, मुजफ्फरनगर की घटना पे, मुजफ्फरनगर में जब दंगे हुए थे, लड़कियों का वहां पे रेप किया जाता था, लेकिन उसके बाद कोई मंत्री मौके पर नहीं पहुंचता था।
जी
उस समय इनके मंत्री विदेश दौरे पे होते थे। तो तमाम ऐसी चीजें हैं जिसपे सरकार विफल हो रही है, सरकार बैकफुट पे खड़ी है। लखनऊ रेप की बात किया जाए, लखनऊ में भी उसी तरीके से पहले पुलिस कहती है रेप नहीं हुआ, उसके बाद फिर रिपोर्ट आती है, बताया जाता है कि लड़की के साथ रेप हुआ है। यहां पर भी पहले तो एफआईआर लिखने से मना कर दिया गया।
जी
अंजलि, जिस तरीके से गांव का माहौल है, उस गांव के माहौल को अगर भांपने का मैं प्रयास करूं तो वाकई यही निचोड़ निकल के आता है कि गांव के अंदर जबरन मुस्लिम समुदाय के लोगों ने लड़की को बहलाया फुसलाया, उसके बाद से उसे मदरसे तक ढकेला गया। और मैं लगातार इस बात को कह रहा हूं कि मदरसों के अंदर वाकई में तालीम दी जाती है, तमाम ऐसे जो छात्र हैं, मुस्लिम परिवार के लड़के हैं, वो पढ़ने जाते हैं, वो वहां पे रहते भी हैं, लेकिन कुछ ऐसे मदरसे हैं जहां से पूरी घटनाक्रम की स्क्रिप्टिंग तैयार होती है और Hindu लड़कियों को निशाना बनाया जाता है। जैसा कि हमारे जो एक गेस्ट हैं स्टूडियो के अंदर बैठे, उनका कहना है कि पहले बहलाया फुसलाया जाता है, पहले से ट्रैक किया जाता है।
जी
वाकई ये चीजें चल रही हैं आज, और ये चीजें इस इतने स्तर पर अब आके खड़ी हो गई हैं कि प्रदेश सरकार इसमें कुछ नहीं कर पा रही है, दोनों हाथ ऊपर करके खड़ी है, एफआईआर दर्ज तक नहीं होती। अगर लड़कियों के गुमशुदा रिपोर्ट की बात करें तो उत्तर प्रदेश में हर साल जो लड़कियों के आंकड़े आते हैं गुमशुदा होने के, अगर आप एक थाने की डायरी उठा करके बैठ जाइए तो चिंता का विषय यहां पे हो जाएगा। लेकिन किसी मामले पर सरकार की तरफ से किसी तरीके की कोई पहल नहीं की जाती है।
मेरठ की घटना इसलिए ज्यादा उछल रही है क्योंकि इसमें धर्म परिवर्तन की बात सामने आई है।
जी।
हालांकि कुछ लोग वहां पे ऐसे भी हैं जिनका साफ तौर पर कहना है कि रोजा और रोटी विवाद को बहुत उछाला गया था, उस पर जब तक माफी तक की बात सामने नहीं आई थी तब तक लोग लगे हुए थे, लेकिन इस मामले पर प्रशासन क्यों शांत है?
जी। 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 जी चलिए, वाकई एक बड़ा सवाल कहीं ना कहीं प्रशासन पर भी इस वक्त खड़ा होता है। दलितों की बात की जाती है कि दलितों के साथ अन्याय किया जाता है उत्तर प्रदेश में, लेकिन हम अपने दर्शकों को बताना चाहते हैं कि एक सामान्य वर्ग से ये जो लड़की है ताल्लुक रखती है और उसके बाद इस तरह की घटना की गई। चलिए, इस पर प्रशासन की क्या आने वाली है प्रतिक्रिया वो भी हम आपको जरूर दिखाने वाले हैं, लेकिन फिलहाल स्वामी विश्वासानंद जी आपका रुख करते हैं और आपसे जानना चाहते हैं कि क्या लगता है जो प्रशासन हीला हवाले इस वक्त कर रहा है इस पूरे मामले में, कहीं ना कहीं किसी विशेष वर्ग को संतुष्ट करने की बात की जा रही है, कहीं विशेष वर्ग को खुश करने के लिए इस तरह की राजनीति की जा रही है?
या इसमें कोई ऐसा डाउट नहीं है।
जी।
ये जो समाजवाद एक महानायक बोलता है, लड़कों से गलती हो जाती है और उनको हम क्या जान निकाल देंगे या उनको सूली पे चढ़ा दें, जो ऐसा समाजवाद नायक का जो हाथ में जो एक राज्य है, उस राज्य में ऐसा कारनामे होंगे, इसमें कोई हमको आश्चर्य का आश्चर्यजनक का कोई बात नहीं है।
जी। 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 जी।
और दूसरी बात यह है, जहां ये साम्राज्यवादी संगठनों को ये लोग अपने वोट बैंक बना के और धर्म का खेल खेलकर ये लोग जो लड़कियों का अगवा करने का और लड़कियों से ही उसका धर्म को आगे बढ़ाने का जो काम चल रहा है, ये तो अभी तो हमारे सामने तो यूपी बहुत उभर कर आ रही है, लेकिन पूरा Bharat में 2011 में और 12 में बहुत चौंकाने वाले रिपोर्ट्स हमारे सामने आई है, पेपर में भी आई है।
जी। जी।
हर साल तीन करोड़ युवतियां Bharat से गायब हो जाते हैं।
जी।
ये ये इसके ऊपर कोई काम हो रहा है कि नहीं मालूम नहीं। हम बहुत बार इसका ऊपर हम जानने का कोशिश किया, लेकिन यूपीए गवर्नमेंट से हमको कोई ज़्यादा मैसेज नहीं मिला। लेकिन इस जो अभी एनडीए गवर्नमेंट से हमारा एक बहुत बड़ा उम्मीदें हैं।
जी। वाकई हर साल ऐसे गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज कराई जाती है तमाम थानों में, लेकिन आज तक इस तरह की लड़कियों का कोई पता नहीं चल पाता कि कौन कहां गायब हुई, और हार कर माँ बाप जो कि इंतजार करते रहते हैं अपने बच्चों का, वो थक जाते हैं। लेकिन एक बड़ा सवाल इस वक्त यहाँ खड़ा होता है कि रोजा रोटी विवाद की अगर हम बात करें तो उस पर तमाम बहस की जाती है, संसद में मुद्दा उठाया जाता है, लेकिन इस अहम मुद्दे पर चुप्पी क्यों साधी हुई है सरकार ने? चलिए इसका जवाब भी लेंगे, लेकिन फिलहाल रुक रहे हैं छोटे से ब्रेक के लिए।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। इस वक्त हम बात कर रहे हैं यूपी की। यूपी में लड़की के साथ गैंगरेप के बाद उसका धर्म परिवर्तन कर दिया गया और इसी पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ तमाम मेहमान इस वक्त इकट्ठा हुए हैं। सबसे पहले अनुज जी, आपका रुख मैं करना चाहूंगी। जिस तरीके से आपने बताया कि लव जिहाद का एक पूरा चैप्टर चल रहा है, पूरी की पूरी लड़कियों को फंसाया जाता है इस पूरे मामले में और उनको आगे ले जाकर उनका धर्म परिवर्तन कर दिया जाता है। मैं ये जानना चाहूंगी आपसे, मैं नहीं बल्कि हमारे दर्शक आपसे जानना चाहेंगे कि किस तरीके की लड़कियों को टारगेट किया जाता है। क्या लगता है कि आर्थिक रूप, रूप से जो असक्षम लड़कियां हैं उन्हीं को इस, इस, इस पर विशेष तौर पर इस, इसका टारगेट बनाया जाता है?
नहीं नहीं, ये ये तो हर वर्ग की लड़कियां इस साजिश का शिकार हो रही हैं।
जी।
जो तथाकथित अल्ट्रा मॉडर्न लड़कियां हैं वो सेकुलर माइंडसेट रखती हैं, उनको लगता है कि धर्म कोई मैटर ही नहीं है। और लगभग यूपीए और एनडीए के बहुत सारे नेताओं की पत्नियां, उनके बच्चों की जो काउंटर पार्ट पार्टनर्स हैं वो अलग अलग धर्मों के हैं।
जी।
और वो एक स्वाभाविक वृत्ति होने में कोई परेशानी नहीं कि एक, एक स्वाभाविक रूप से आपका अफेयर हुआ और आपने शादी कर ली, लेकिन यहाँ जबरन एक साजिशाना साजिश के तहत अगर ये काम कराया जा रहा है, औरत को मुस्लिम बनाकर उसका धर्म परिवर्तन कराकर उसको शादी कर कर उससे बच्चा पैदा करने की मशीन बना दिया जाए, तो ये एक बहुत बड़ा षड्यंत्र होता है जिसमें औरत का एक ही इस्तेमाल होता है, उसका इस्तेमाल करके और उसको खत्म कर देना।
जी। जी। जी।
और उसमें अपने धर्म की लड़की इस्तेमाल नहीं की जाती, दूसरे धर्म की लड़की इस्तेमाल की जाती है। और कहीं ना कहीं इस्लामिक कट्टरपंथ को, इस्लामियत को बढ़ावा देने के नाम पर कुछ तथाकथित घटिया लोग, उस मैं, मैं नहीं मानता Isalam का भी, Isalam के जो सच्चे Isalam के अनुयायी होंगे उस तरह की घटनाओं की समर्थन करेंगे, वो लोग करते हैं।
जी। जी। जी।
दो चीजें मैं बताना चाहता हूं जो बड़ी इंपॉर्टेंट है। एक टर्निंग पॉइंट आया था उन्नीस सौ अठारह सौ छियासी, उन्नीस सौ छियासी में, जब राजीव गांधी ने शाहबानो वाले केस में शरीयत सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर को, समान नागरिक संहिता लागू करने के ऑर्डर को दरकिनार कर कर और शरीयत के कानून को वरीयता दी थी। और अगर देखा जाए तो Bharat में इस्लामिक कट्टरपंथ की शुरुआत जो है उसी नियम के साथ हुई। तब कहीं ना कहीं Hindu कट्टरवादी संगठनों को लगा कि हमें अवॉइड किया जा रहा है और समान नागरिक संहिता Bharat में लागू नहीं की जा रही है।
जी।
और उसके बाद राम जन्मभूमि आंदोलन के नाम पर एक, एक खेल, एक आंदोलन शुरू हुआ, वो Hindu, Hindu स्वाभिमान की एक बात हुई, Hindu अस्मिता की बात हुई, उसने कहीं ना कहीं विभाजन की खाई घेरी।
जी।
और इधर इस्लामिक कट्टरपंथ को पाकिस्तान से और बांग्लादेश से बड़ी सपोर्ट मिली और एक मुगलिस्तान करके कॉन्सेप्ट पाकिस्तान और बांग्लादेश की गुप्तचर एजेंसियों ने बनाया था।
जी।
और ये सीमा सुरक्षा बल के आप किसी भी उससे पूछ लीजिए।
जी। जी अनुज जी, अनुज जी, वाकई एक मुद्दा बहुत इस, इस वक्त बहुत अहम है, मानकर चला जाता रहा है, पहले से इस तरह की घटनाएं देखने को मिलती है, लेकिन इस वक्त मुद्दा जो है वो ये है कि एक लड़की है, उसके साथ गैंगरेप किया जाता है, सबसे शर्मनाक घटना को पहले अंजाम दिया जाता है, उसके बाद उसका धर्म परिवर्तन कर दिया जाता है।
और
कुल मिलाकर एक बड़ी चीज कहीं ना कहीं से कहा जा सकता है कि गैंगरेप की घटना यूपी में आम हो चुकी है, उसके लिए तो सपा सरकार भी हाथ खड़े कर चुकी है। सपा सरकार की ओर से तमाम इस तरह के बयान आते हैं कि भगवान भी आकर अब गैंगरेप को नहीं रोक सकता, जो तमाम पुलिस वाले लगा दिए जाए, वो शर्मनाक बयानबाजी का दौर लगातार चलता रहा है सपा सरकार की ओर से।
गवर्नर बोलते हैं, गवर्नर बोलते
जब सपा सरकार के मुखिया की अगर हम बात करें, वही इस तरह के शर्मनाक बयान देंगे तो फिर आप अंदाजा लगा सकते हैं कि बाकी जो उनके अंडर में काम करते हैं, जो नेता लोग हैं, उनकी क्या स्थिति वहां पर बनी हुई होगी। लेकिन फिलहाल जो सबसे बड़ा सवाल है वो इस वक्त यही खड़ा हो रहा है कि जबरन धर्म परिवर्तन क्यों कराया जा रहा है? क्योंकि धर्म की अगर हम बात करें तो हमारे देश में शुरू से ही एक बात कही जा रही है कि हमारा देश धर्मनिरपेक्ष है, तमाम धर्मों को तरजीह दी जाती है, फिर चाहे वो कोई सा भी धर्म हो, हम Hindu धर्म की बात करें, मुस्लिम धर्म की बात करें, सिखों की बात करें, ईसाइयों की बात करें, तमाम लोगों को यहाँ बराबर की तरजीह दी जाती है, किसी के धर्म को लेकर कोई भी यहाँ अपमानजनक कोई चीज नहीं होती।
वो बहुत बड़ा साजिश है।
फिर ऐसे में सबसे बड़ा सवाल यहाँ ये खड़ा होता है कि जबरन Hindu लड़कियों को इस्लामिक धर्म क्यों अपनाया जाने की बात की जा रही है, क्यों धर्म परिवर्तन की बात की जा रही है? जिस तरीके से लड़की का बयान हमने सुना, उसने कहा कि Isalam धर्म को कबूल कराने के लिए उसे एक विशेष तौर पर किताब पढ़ाई गई, तो एक मौलवी थे सिद्दीकी साहब, उनकी किताब को उन्हें पढ़ाया गया, बरगलाने की पूरी कोशिश की गई। ये इस वक्त अहम मुद्दा है और क्या लगता है कि इसके पीछे क्या वजह होगी?
देखिए, वजह तो बिल्कुल साफ साफ है कि उनको अपना धर्म का जो तथाकथित कट्टरपंथी है, उनको अपने धर्म का प्रसार करना है।
जी। जी।
और औरतें सॉफ्ट टारगेट होती हैं, लड़कियां सॉफ्ट टारगेट होती हैं, उनके थ्रू वो कर सकते हैं और वो बच्चे पैदा कर सकती हैं, पुरुष बच्चे पैदा नहीं कर सकता, तो उससे जनसंख्या उनकी बढ़ती है।
जी। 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 चले चले चले, आपकी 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 बात को रखते हुए हम आपकी बात से वाक्य रखते हैं, लेकिन इस वक्त फिर एक और बड़ा सवाल खड़ा होता है कि ऐसे में प्रशासन ने क्यों चुप्पी साधी हुई है, प्रशासन को इस पर कड़ा रुख क्यों अख्तियार नहीं कर लेना चाहिए? क्योंकि जब जब हमारे देश में जब रोजा रोटी विवाद उठकर आता है तो संसद में भी इस पर शोर मचना शुरू हो जाता है, तमाम कार्रवाई इस पर की जाती है, फिर इतने बड़े मुद्दे पर सरकार ने क्यों चुप्पी साधी हुई है?
प्रशासन देखिए, शोर तो खूब मचा है, इसमें कोई शक नहीं, इसमें सारे चैनलों पर और सारे अखबारों में ये पूरी तरह से कवरेज आ रही है।
जी। जी।
लेकिन जिस मुद्दा, ये मूल मुद्दा जो है कि ये जो धार्मिक संस्थान, जो एक हमारे संविधान की धारा तीस है, उसके अनुरूप अल्पसंख्यकों को अपने धार्मिक शिक्षा संस्थान खोलने की इजाजत है।
जी। जी।
देश में शिक्षा पद्धति एक सी होनी चाहिए, एक बहुत स्वाभाविक सी चीज होती है, हर दुनिया में हर देश में होती है। Bharat में इस इस्लामिक और या क्रिश्चियन जो स्कूल खुलते हैं या मदरसे खुल रहे हैं, इनमें जो धार्मिक शिक्षा दी जा रही है उसमें कट्टरपंथ है कहीं ना कहीं, उसमें भारतीय संविधान के जो मौलिक तत्व हैं, जो उसकी दर्शन है, वो कहीं ना कहीं आत्मा वो गायब है उनमें से।
जी।
और देश जहां एक एक तरफ Hindu समाज बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा है, आधुनिकीकरण की तरफ बढ़ रहा है, ये समाज कहीं कहीं पिछड़े रह गए।
जी।
तो एक बहुत बड़ा गैप पैदा हो रहा है, डेस्परेटी पैदा हो रही है, और इसके लिए सरकारें काम नहीं कर रही, उनको वोट बैंक की तरह मुस्लिमों का इस्तेमाल कर रही हैं। और
चलिए अनुज जी, संक्षेप में आपसे जानना चाहूंगी, क्या लगता है कि इसको सुधारने के लिए किस तरह के प्रयास किए जाएं?
देखिए, समान नागरिक संहिता सीधी सी करनी पड़ेगी और केंद्र को हस्तक्षेप करना पड़ेगा।
जी।
अब केंद्र के हस्तक्षेप के बिना, क्योंकि ये राष्ट्रव्यापी समस्या है, सिर्फ यूपी की समस्या नहीं है, बिहार की भी समस्या है, ये महाराष्ट्र की भी है, केरल की भी है, कर्नाटक की भी है, आंध्र प्रदेश की भी है, हर जगह से इस तरह की कट्टरपंथ की खबरें आ रही हैं।
जी।
लगातार लड़कियों को बरगलाया जा रहा है, कहीं धार्मिक हिंसाएं हो रही हैं।
जी।
छह सौ घटनाएं एनडीए की सरकार बनने के बाद तो सिर्फ यूपी में हो चुकी हैं, एक इंडियन एक्सप्रेस की रिपोर्ट है।
जी।
अब ये घटनाएं इंटेंशनली की जा रही हैं। मैंने मुझे ये खबर भी मिली कि बहुत सारे मस्जिदों में नमाज के लाउड स्पीकर चालीस दिन तक बंद रहे जब मोदी जी प्राइम मिनिस्टर बन गए।
जी।
तो ये ये इस तरह का शोक क्यों व्यक्त किया जा रहा है? ये ये क्या, क्या भावना है भाई? एक, एक लोकतांत्रिक तरीके से चुनी हुई सरकार है, एक बहुत बड़े सांप्रदायिक और सामाजिक सद्भाव के साथ ये सरकार काम कर रही है।
जी।
कोई भी ऐसा भाजपा शासित राज्यों में कहीं कोई सांप्रदायिक घटना नहीं हो रही। जो गैर भाजपा शासित राज्य हैं उनमें घटनाएं क्यों ज्यादा घट रही हैं? ये कहीं ना कहीं एक शोध का विषय है और इस पर केंद्र सरकार को एक सर्वदलीय समिति बनाकर एक, एक इस पर एक, एक निर्णायक रणनीति बनानी पड़ेगी।
जी। एक एक वाकई एक निर्णायक रणनीति इस पर तैयार करनी होगी, क्योंकि एक बहुत अहम मुद्दा इसे मानकर चला जा रहा है। चले गौरव, आपके पास आना चाहूंगी। गौरव, क्या लगता है इस पूरे मामले को लेकर कि सरकार की हीला हवाली एक बार फिर से सामने आ रही है, जिस तरीके से लड़की ने बयान दिए हैं कि तमाम लोगों, तमाम और लड़कियों को वहां बंद करके रखा गया है, तो ऐसे में कोई कड़ा एक्शन सरकार को लेना चाहिए था?
देखिए, निश्चित रूप से अंजलि, सरकार इस पर एक्शन लेगी जरूर, क्योंकि चार टीमें बनाई गई हैं।
जी।
हमें जो जानकारी है, चारों टीमें लगातार एक एक बिंदुओं पर काम कर रही हैं। सबसे पहले जो उसके पार्ट्स निकाले गए वो क्यों निकाले गए, उसके पीछे क्या वजह है, लड़की के जो शरीर है उसके ऊपर ऑपरेशन जो किया गया है उस पर निशान मिले हुए हैं, पार्ट्स जहां से निकाले गए हैं। दूसरा सबसे बड़ा सवाल, लड़की ने जो बयान दिया अन्य लड़कियों को भी इसका शिकार बनाया जा रहा है। सबसे बड़ा सवाल यह है कि पुलिस कैसे वहां तक पहुंचेगी। हालांकि अगर मदरसों की बात किया जाए, मदरसों के अंदर अगर तहकीकात होती है तो कई खुलासे सामने आएंगे। हालांकि गांव के ही कुछ लोग ऐसे हैं, उनका कहना है कि जो मदरसे हैं वाकई उनमें इस तरीके के काम चल रहे हैं।
जी।
अगर पुलिस की बात किया जाए, लगातार जो पुलिस की टीमें हैं वो गश्त कर रही हैं, बयान के आधार पर कई जगहों पर छापेमारी भी हुई है और इसमें जो डीएम है जिले के, लगातार इस पूरे घटनाक्रम पर खुद नजर रखे हुए हैं। आज वो मौका वारदात में पूरे दिन तकरीबन मुझे ऐसा लगता है कि शाम तक वो खुद वहां पे बैठे हुए थे। जो पुलिस के आला अधिकारी थे उनके साथ लगातार बैठकों का दौर जारी है। लेकिन सवाल यही लाख टके का है कि उत्तर प्रदेश में लगातार इस तरीके की घटनाएं होती हैं, आखिर प्रदेश सरकार इस पर मौन क्यों होती है?
जी। वाकई प्रदेश सरकार इस पर मौन क्यों होती है, सबसे बड़ा सवाल इस वक्त यही खड़ा हो रहा है कि प्रदेश सरकार मीडिया में आने के बाद ही क्यों एक्शन लेती है, और जब ये तमाम सवाल सरकार से किए जाते हैं तो उस पर सरकार का एक वही जवाब कि सरकार को बदनाम करने की कोशिश लगातार की जा रही है, मीडिया किसी और मामले को कवर क्यों नहीं करता।
अखिलेश यादव के
तमाम चीजें हम आपको लगातार दिखाते आए हैं। चलिए विश्वानंद जी, सबसे पहले आपका रुख करते हैं और जाते जाते संक्षेप में एक सवाल आपसे करना चाहूंगी कि इस तरह की लड़की जिस जो भी पूरा का पूरा मामला सामने आया, हम अगर धर्म को किनारे भी रख दी रख दें और किनारे भी कर दें तो भी एक बड़ा सवाल इस वक्त यहाँ खड़ा होता है कि किसी भी धर्म की लड़की के साथ अगर इस तरह का व्यवहार किया जाए, जबरन उसके साथ धर्म परिवर्तन करने की बात की जाए, उसके साथ गैंगरेप किया जाए, वो कितना सही होगा? और अगर सरकार इस पर एक्शन ले तो क्या कड़ा एक्शन इस पर सरकार ले?
जी, ये पहले जैसा हम सोच रहे थे, जैसा यूनिफॉर्म कोड लागू हो, और दूसरी बात ये स्टेट गवर्नमेंट, राज्य का जो गवर्नमेंट जो है वो कम्प्लीटली फेल हो गई है।
जी। जी।
इमीडिएटली उनको निकाल के राष्ट्रपति शासन लगाए। और दूसरी बात, कहीं भी कोई भी ऐसा केस या हमारे सामने आए या नहीं आए, या पुलिस केस तक आए कि नहीं, इमीडिएटली उसके एक्शन लेके कुछ ना कुछ काम करना बहुत जरूरी है।
जी।
नहीं तो हमको पूरा दुनिया में हम सर दिखाने वाले, मुंह दिखाने लायक नहीं रहे।
जी। चलिए, तो कुल मिलाकर एक कड़ा एक्शन, एक बड़ा मुद्दा ये है और इस पर कड़ा एक्शन सरकार को लेना होगा। वैसे तो यूपी सरकार हमेशा से ही सवालों के घेरे में रही है, तमाम राजनीतिक दलों के इस पर प्रतिक्रियाएं आती रही हैं, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं ये जो मुद्दा निकल कर आया है ये अपने आप में बहुत गंभीर है और सरकार को इस पर जरूर कोई ना कोई कार्रवाई करनी चाहिए। चलिए, हमारे साथ इस वक्त स्वामी विश्वासानंद जी जुड़े हुए थे, अर्जुन अनुज सिंह जी हमारे साथ जुड़े हुए थे, अनुज अग्रवाल जी जुड़े हुए थे, माफ कीजिएगा, और गौरव मिश्रा हमारे संवाददाता जुड़े हुए थे। आप तमाम लोगों का अपनी अपनी प्रतिक्रिया देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो कुल मिलाकर कहा जा सकता है कि इस पूरे मुद्दे पर इस वक्त सरकार को एक कड़े एक्शन लेने की जरूरत है, क्योंकि कहीं ना कहीं ये मानकर चला जा रहा है कि इस पूरी की पूरी घटना के पीछे यूपी सरकार की हीला हवाली है। तो इस विशेष कार्यक्रम में फिलहाल इतना ही। जय हिंद।